Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग मैं आप सभी लोगों के लिए करने वाली हूँ, टॉपिक है जानेंगे आने वाले सेवन डेज यानी कि आने वाला जो वीक है वो पूरा कैसा रहेगा आपकी लाइफ में, इसमें क्या अबंडेंस ब्लेसिंग्स आप रिसीव कर सकते हैं, डिवाइन किस तरह से गाइड करना चाहेंगे आपको, तो आने वाले सात दिन कैसे रहने वाले हैं, इसमें आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ कैसी रहेगी, आपका हेल्थ, आपका सातों दिन मूड वगैरह कैसा रहेगा, ये सारी बातें मैं इस रीडिंग में पता लगाने की कोशिश करूंगी। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देख लेते हैं क्या आता है। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये general reading है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. And reading ये टाइमलेस है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचे तो ठीक नेक्स्ट सेवन डेज का ही प्रेडिक्शन होगा आपके लिए। ओके, और कमेंट सेक्शन में जो भी नंबर शेयर कर रहे हैं थोड़ा बच के रहना उन लोगों से, मेरा नंबर नहीं है, मुझे समझ के कांटेक्ट मत करना क्योंकि मैं पर्सनल और पेड रीडिंग अभी नहीं करती हूँ। देखते हैं। ओ, three of swords, Gemini, Libra, Aquarius. Three of swords पहले ही कार्ड है and queen of swords. Okay, Gemini, Libra, Aquarius, Hermit, the World, the Wheel of Fortune, Three of Cups, Page of Cups, Judgment, <clears throat> Eight of Wands, Seven of Wands. यहाँ पे मुझे फायर और एयर साइन ज़्यादा मिला है और वाटर साइन भी है यहाँ पर। पेज ऑफ पेंटिकल्स है bottom of the deck, sorry king of pentacles है बॉटम ऑफ द डेक से। यहाँ पे फायर, एयर एंड वाटर बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। बाकी तो यहाँ पे Scorpio, Taurus, Leo, Aquarius, Sagittarius and Virgo, ये साइन तो मेजर अरकाना से आए हैं, ठीक है। बाकी एलिमेंट यहाँ सारे ही दिख रहे हैं क्योंकि अर्थ साइन भी हमें यहाँ से मिल गया है। नेक्स्ट सेवन डेज गाइस बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट से लग रहे हैं आपके लिए, ठीक है।
Um, सबसे पहली बात तो मैं बता दूं, राइट now ना आप बहुत मिक्स इमोशंस मिलते हैं आपको। कभी आप बहुत अच्छा फील करते हो, कभी आप एकदम सैड हो जाते हो, ऐसा कुछ हो रहा है आपके साथ। और आपके पार्टनर के साथ मुझे कांटेक्ट नहीं दिख रहा बिकॉज ऑफ दिस कार्ड. मुझे लगता है आपके पर्सन ने खुद को रोका हुआ है, आपसे कम्युनिकेशन बंद कर दिया उन्होंने, ये चीज़ मुझे दिख रही है, जिसकी वजह से आपका दिल टूटा हुआ है। लेकिन जो इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ पर निकल कर आया वो ये है कि आने वाले सात दिनों में ना आप इस थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी से बाहर निकलने की कोशिश करोगे, ठीक है। लाइक like, अगर आपके पर्सन आपको इग्नोर कर रहे हैं, या देखो सिर्फ पर्सन ही नहीं, अगर आपके फैमिली फ्रेंड्स वगैरह भी अगर आपको इग्नोर करते हैं और जिसका बहुत बुरा लगता है आपको, दिल टूटता है आपका जब कोई आपको समझता नहीं है, आपकी फीलिंग्स को नहीं समझ पाता है, आपके इंटेंशन को नहीं समझ पाता है और आपको बुरा भला बोलते हैं, जो कि आप बिल्कुल भी डिज़र्व नहीं करते हैं। आप बहुत अच्छे पर्सन, बहुत क्लियर माइंड है आपका, ठीक है, दूसरों को डिस्टर्ब नहीं करते, अपने काम से मतलब है आपको, ठीक है, और साफ दिल के भी दिख रहे हैं आप काफ़ी, लेकिन फिर भी लोग आपको पहचानने में गलती करते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से आपका दिल टूटता है। तो आप इस एनर्जी से खुद को बाहर निकाल लोगे आने वाले सात दिनों में। कोई कुछ भी कहे अब आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप ना मुझे ऐसे पर्सन लग रहे हो जो दिल पर लगा लेते हैं बातों को, ठीक है, दिल पे लगा के फिर आपको रोना भी निकल जाता है लोगों के सामने, जब आपसे कंट्रोल नहीं हो पाती चीज़ें तो आप रोना शुरू कर देते हो, ठीक है, क्योंकि आप उसको ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप कितना रुकोगे, कितना ज़्यादा सहन कर सकते हो, तो फिर वो उसकी जब लिमिट क्रॉस हो जाती है तो आप रोना शुरू कर देते हो। तो मुझे ना बहुत प्रैक्टिकल बनते हुए दिख रहे हो आप आने वाले सात दिनों में, ठीक है। आपको पता है आप क्या हैं, आप क्या डिज़र्व करते हैं, आप कितने अच्छे हैं, ये सारी बातें आपको आपके बारे में पता है। तो आप एक क्वीन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी में मुझे आते हुए दिख रहे हो, जो कि बहुत ही सही एनर्जी है आज के टाइम में, ठीक है। इसी एनर्जी में रहने की ज़रूरत भी है। आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, फैमिली मेम्बर्स जो भी कुछ भी कहें, आपको अब रिग्रेट नहीं करना है। आप ऐसा कुछ अपने लिए परसेप्शन लेकर चलोगे, ठीक है, क्योंकि इससे आपको लॉस होता है। जब आपका दिल टूटता है ना, जब आपको हर्ट होता है, तो आप क्या हो, हेडेक मिलता है, बीमार हो जाते हो, तो आपको इस एनर्जी से आप खुद को निकालना है। फ़र्क मतलब आप ना कुछ ऐसी स्ट्रैटेजी फॉलो करोगे, एक कान से सुना दूसरे से निकाल दिया, जिसने जो भी आपके बारे में कहा, ठीक है। और ये कोई भी हो सकता है, ये आपके लव्ड वन हो सकते हैं, आपके फ्रेंड्स हो सकते हैं, रिलेटिव्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है जो आपका दिल तोड़ रहा है, जो आपको हर्ट कर रहा है, जो आपको समझ नहीं पा रहा है। तो आप सबको समझाने के लिए यहाँ पर नहीं आए हो, आप अपना पर्पस पूरा करने आए हो, ठीक है। तो उसी में आपका पूरा ध्यान लगता हुआ दिख रहा है मुझे आने वाले सात दिनों में। इसके अलावा गाइस मुझे एक चीज़ और दिख रही है, कोई आपको ऑनलाइन कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है। अगर आप स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, जैसे कि यहाँ पर स्पिरिचुअल कार्ड्स भी आए हैं, तो मुझे जो दिख रहा है, आप दिख रहे हो मुझे सेपरेशन में राइट now, और इस सेपरेशन मोड में मुझे आपके पास ऑनलाइन ऑफर आता हुआ दिख रहा है, ठीक है। ये पर्सन जो भी आ रहा है आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी है, ठीक है, थर्ड पार्टी आने वाली है आपकी लाइफ में। तो यहाँ पर इस पर्सन का आना, ठीक है, जो भी ऑनलाइन जिन जिनसे भी आप मिलने वाले हैं, ये आपसे एज में छोटे हो सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात है, ये थर्ड पार्टी है, हंड्रेड परसेंट थर्ड पार्टी है, क्योंकि आपके तो माइंड में ऑलरेडी कोई ना कोई बसा हुआ है, तो आप उसको उस उस पर्सन को तो भूल नहीं पा रहे हैं। लेकिन हाँ, अभी आप सेपरेशन में हैं, तो ये सेपरेशन मोड जब जब आते हैं तो मैं आपको बता रही हूँ, आप ऐसे लोगों से मिलेंगे जहाँ पर मिलकर आपको अपने कार्मिक अकाउंट क्लियर करने हैं। तो आपका एक और कार्मिक अकाउंट इस ही इसी वीक में, मुझे आने वाले वीक में क्लियर होते हुए दिख रहा है, क्योंकि आप इसको क्लियर कर देंगे, ठीक है। आप इस पर्सन को मिलेंगे, अगर इसने कुछ ज़्यादा अपनी फीलिंग्स वगैरह आपके लिए आ, मतलब एक्सप्रेस कर दिया आपके सामने, तो आप इन्हें बता देंगे क्लियर कट कि आपके माइंड में कोई और पर्सन है, एंड then इस पर्सन को टाटा बाय बाय ओके आप बोल देंगे, ठीक है। ये चीज़ें मुझे यहाँ दिख रही है। और ये वैसे भी आपसे एज में छोटे हैं और ये आपके डिवाइन डिवाइन काउंटर पार्ट तो नहीं है, ठीक है, ये थर्ड पार्टी है। तो आने वाले सात दिनों में आपके लाइफ में कोई एक पर्सन भी मुझे आता हुआ दिख रहा है जो कि ऑनलाइन आ सकता है, ठीक है। इसके अलावा गाइज, इन सातों दिनों में, ये जो आने वाले सात दिन हैं, डिवाइन की ब्लेसिंग्स आपके साथ है। आप जो भी आपने ना बहुत सही ये डिसीजन आप लोगे कि आपको फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया क्या बोल रही है, क्योंकि आप अपना पर्पस यहाँ पूरा करने आए हो और डिवाइन की पूरी पूरी ब्लेसिंग्स आपके साथ है, ठीक है। इन सात दिनों में जजमेंट तो देखो वो आपको तुरंत दे देंगे, जो आपके साथ गलत करेगा डिवाइन देख रहे हैं सब कुछ, ठीक है। तो इस इस चीज़ को लेके अफ, अफसोस नहीं करना आपको, क्योंकि जब डिवाइन आपके साथ हैं, यूनिवर्स आपके साथ हैं, तो फिर आपके साथ आपका गुड लक है और आप कैसे भी करके अपना पर्पस पूरा करोगे ही करोगे, ठीक है। पूरा अपना ध्यान, पूरा अपना फोकस अपने पर्पस पे लगा दो, जो भी अचीवमेंट आपको हासिल करनी है राइट now उसमें पूरा का पूरा ध्यान लगा लो अपना और दिल से काम करो, ठीक है। ये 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 आपको चीज़ें करनी है, क्योंकि राइट now ना आप आ गए हो सेपरेशन मोड में। अब ऐसे में इंसान करेगा क्या? सबसे पहले तो इस ये जो हार्ट एक है ना, इससे बाहर निकलोगे आप, ये बहुत अच्छा स्टेप है आपका। दूसरा, अब जब यहाँ यहाँ से बाहर निकल रहे हो ना, तो फिर अपने पूरा जो ध्यान है वो अपने पर्पस पे लगा दो, ताकि आप अपने सारे जो भी टारगेट्स हैं आप उन्हें अचीव कर लें, ठीक है। ये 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 कुछ काम आपको इन सात दिनों में करने हैं। बाकी और डिटेल में जान लेते हैं हेल्थ कैसी रहने वाली है और एक्स्ट्रा हमें क्या पता चलेगा यहाँ से, ये भी देख लेते हैं।
King of swords. कहा ना मैंने, ये थर्ड पार्टी आएगी आपके पास, क्योंकि आपके तो देखो ना कपल आ गया हमारे पास, king, queen of swords and king of swords. आपके दिमाग में तो कोई है। अच्छा, तो अब किंग ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर आ गए हैं। देखो ये पर्सन भी आपको भूल नहीं रहे हैं। <laughs> ओ, किंग ऑफ वॉन्ड्स भी आ गए हैं यहाँ पर। बिल्कुल बिल्कुल मैंने सही कहा गाइस, आपकी लाइफ में थर्ड पार्टी आने के चांसेस हैं। और जानते हैं इसी टाइम पर ना आपके पर्सन की लाइफ में भी कोई थर्ड पार्टी आ रही होगी, ठीक है, क्योंकि दोनों की ही अभी अभी दोनों की लाइफ में मुझे कार्मिक अकाउंट्स दिख रहे हैं। इन सात दिनों में ये कार्मिक अकाउंट्स क्लियर हो जाएँगे, जो भी एक दो हैं जो सर्फेस जो सरफेस पर आते जा रहे हैं ना वो क्लियर हो जाएँगे, don't worry. Six of cups, ये जो भी पर्सन आ रहा है, आ, आने वाला है ना आपकी लाइफ में, वो आपके पास्ट लाइफ कनेक्शन से ही आ रहा है। मतलब पहले भी आप इनसे पिछले पिछले जन्म में मिल चुके हैं, अगर आप बिलीव करते हैं इन बातों में तो। Four of wands, two of wands in reverse and we have knight of cups. Okay, देखिए गाइस, जो आपके डिवाइन काउंटर पार्ट है, इस पर्सन को के माइंड में ना आपको लेकर वेडिंग वगैरह का कुछ मुझे दिख रहा है, अगर आप डिवाइन काउंटर पार्ट हैं एक, एक दूसरे के, क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि आपका एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। इस पर्सन के दिमाग में अभी वेडिंग वगैरह के लिए आ रहा है आपको लेकर, लेकिन <clears throat> एक दूसरा पर्सन भी है जो आपकी लाइफ में आ रहा है। तो इस पर्सन से जैसे कि मैं देख पा रही हूँ आपकी एनर्जी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स में आ गया है, तो कोई वेट डिले नहीं होगा इसके साथ, ये आएँगे, बात करेंगे और आप इनको क्लियर कट कर देंगे, ठीक है। बाकी इन सातों दिन ना अगर मैं आपके पर्सन की एनर्जी पिक कर पा रही हूँ तो आपके पर्सन आपके साथ बिताया हुआ हर एक पल याद करने वाले हैं, वो आपको बहुत मिस करने वाले हैं। और इनके माइंड में ना अब बहुत हद तक आपके लिए शादी वगैरह का आता है, तो आप ये समझ लीजिए कि अगर आपके ये जो थोड़े बहुत जो ऑब्स्टिकल्स आपकी लाइफ में बचे हैं अगर ये क्लियर हो जाते हैं तो बहुत जल्दी आप शादी वाली स्टेज पर आने वाले हैं, क्योंकि आपके पर्सन ना आपको प्रपोजल देने के बारे में भी सोच रहे हैं। सेपरेशन को ना कोई बहुत बड़ा एक ऐसा एक ऐसा फेज मत सम, समझा करो कि पता नहीं क्या हो गया, सेपरेशन आ गया तो अब तो कभी मिल ही नहीं पाएँगे। सेपरेशन में भी मैं आपको बताती हूँ, जो लोग ट्रू लव करते हैं ना, जिनको फील हो जाता है कि यस ये मेरा ट्रू लव है, ठीक है, तो सेपरेशन में भी इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स होती हैं कि भाई ये पर्सन कहीं नहीं जाएगा, ये दो चार दिन बाद या दो तीन महीने बाद इसको दोबारा मेरे पास ही आना है। सेपरेशन जो सच्चा प्यार होता है, जो सच्चा प्यार करते हैं वो ऐसे सोचते हैं, वो कभी नेगेटिविटी लाते ही नहीं है अपने माइंड में।
ठीक है। और इन उनकी इंट्यूशन इतनी वर्क कर रही होती है कि पर्सन के बारे में पता भी लग जाता है कि वो, वो मिस कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, या वो किसी और के साथ इन्वॉल्व हो गए हैं, और अगर किसी और से बात कर भी रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, किस लिए कर रहे हैं, ये तक आपकी इंट्यूशन आपको बताती है, क्योंकि वो ट्रू लव है आपका, आपकी सोल कनेक्टेड है। तो अगर आप देखो किसी के साथ, अ, सोलमेट कनेक्शन फील कर रहे हो तो कभी तो नेगेटिविटी आप फील नहीं करोगे, क्योंकि कहीं ना कहीं आप ना वा-, उसके पीछे का रीज़न जानने की कोशिश करोगे कि ये फेज़ आया तो क्यों आया और इसमें मुझे काम क्या करने हैं। तो यस, थोड़ा सा डिले फेस कर रहे हो, सेपरेशन आ रहे हैं, सेपरेशन भी एक लर्निंग फेज होता है, इसमें लर्न करो। जितना सेपरेशन आ रहा है मीन्स यूनिवर्स आपको लर्न करने का टाइम दे रहे हैं। आप अपनी लर्निंग कीजिए, इनर वर्क कीजिए, जब सब कुछ ठीक हो जाएगा तो सब कुछ सॉल्व भी हो जाएगा आपकी लाइफ में, जो आप मांग रहे हो वो आपको मिल भी जाएगा। सो सेपरेशन फेज से कभी घबराया करो मत, अगर आपका ये सच्चा प्यार है तो, ठीक है। क्योंकि इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग गट फीलिंग बन जाती है कि भाई ये पर्सन कहीं नहीं जाएगा, ये मेरे पास ही आना है इस पर्सन को, इस तरह का विश्वास बढ़ जाता है, बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर पहुंचता है ये, ये वाला विश्वास, ठीक है। तो ज़्यादा आप उदास ना हुआ करें, बस मैनिफेस्ट किया करें और अपना काम किया करें, ये चीज़ें करा करें आप। Let's see आपके लिए कोई आंसर नेक्स्ट सेवन डेज के लिए क्या हो सकते हैं। अच्छा, मुझे हेल्थ इश्यूज दिख नहीं रहे हैं आपके साथ, पर आप अपने लिए एक अच्छी स्ट्रेटेजी भी बनाना शुरू कर दें, क्योंकि आपको यहाँ से तो निकलना ही है। Ask your angels peaceful resolution. Okay, ये पीसफुल रेजोल्यूशन कब तक आपकी लाइफ में आएगा, कैसे आएगा, क्या स्टेप्स आपको लेने हैं, आपको ये अपने एंजल से पूछने की ज़रूरत है। अपने एंजल के साथ कम्युनिकेशन बराबर रखें, बनाए रखें, ताकि वो आपको गाइड करते रहें, ठीक है। आपकी लाइफ में पीस बनी रहे, इसके लिए आपको एंजल से बात करनी पड़ेगी, उनसे मदद मांगनी पड़ेगी। Within the next few months कह रहे हैं कि आपकी लाइफ में बहुत चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, अच्छी हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट फ्यू मंथ्स में भी दो महीने बाद, तीन महीने बाद, चार महीने बाद, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, नेक्स्ट फ्यू मंथ्स में ही आपका जो भी आपको क्लैरिटी चाहिए वो आपकी लाइफ में आते हुए दिख रही है। ओके, एक तो ये बात है। कोई एडवाइस अगर आपके लिए है तो मैं देख लेती हूँ अभी क्या एडवाइस आ रही है आपके लिए। Your dreams need a practical plan. Yes, ये तो मैंने कहा ही है कि आपको प्रैक्टिकल प्लान बनाना है, तो प्रैक्टिकल प्लान बनाइए अपने लिए। इन, इन आने वाले एक दो दिन में ही प्लान बनाकर उस पर इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दें। देखो, पीस चाहिए और काम घर पे या ऑफिस में अच्छे से नहीं हो, हो पा रहा है आपके साथ, तो एक पीसफुल प्लेस फाइंड कीजिए अपने लिए, ढूंढिए। जैसे लाइब्रेरी हो गया, जैसे मैंने अभी पीछे रीडिंग में भी बताया था आप लोगों को, और फिर उस चीज़ को ना फॉलो करना शुरू कर दो, क्योंकि ये करना ही पड़ेगा आपको अगर आपको पीसफुल रेजोल्यूशन चाहिए तो। अपना काम अच्छे से करो। सबसे ज़्यादा जो आपको सही से रखना है अपना, अपना माइंड, ठीक है। माइंड को बिल्कुल फ्रेश रखिए, पीस मिलना चाहिए आपके माइंड को, तभी आप अपना काम अच्छे से कर पाओगे।
ठीक है, और आपको एक अच्छा आउटपुट भी मिलेगा। इन थोड़ी, क्योंकि ना पीस हो, होना आपके पास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप डिस्टर्ब होते रहोगे, छोटी छोटी बातें आपको हर्ट करेगी तो आपका पूरा फोकस नहीं लगेगा। तो सबसे पहले एक पीसफुल प्लेस ढूंढो, वहाँ पर अपना काम करो, अपने फ्यूचर के लिए या जॉब के लिए जो भी करना है, प्रोजेक्ट्स बनाने हैं या कोई एग्ज़ाम क्लियर करना है तो उसकी स्टडी करनी है, तो अच्छे से शांत you know अपना रिलैक्स होकर तब आप काम करें, ठीक है। इतना आप कीजिए क्योंकि आपको प्रैक्टिकल प्लान तो बनाना पड़ेगा अगर आपको अपने ड्रीम पूरे करने हैं तो। तो सोचो आप अपने सिचुएशन को ठीक करने के लिए और अपने हेडेक ना हो आपके माइंड में, इन चीज़ों को आप कैसे देखेंगे और कैसे आप आगे के स्टेप लेंगे, ये इसके लिए आपको प्लान बनाना है। Okay, so guys this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चैनल पर नए हैं आप तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप सभी मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।